एक जंगल में बहुत सारी पक्षी रहा करती थी। उन सभी का एक राजा हुआ करता था और उसका नाम छोटू तोता था। उनके राज में जो छोटू तोता कहता वही सब माना करते।
मुझे तुम सबसे एक जरूरी बात कहनी है।
कैसी बात?
राजा ने मुझे तुम सबसे एक बात कहने के लिए यहाँ भेजा है।
कैसी बात?
आज के बाद कोई भी अपने आहार का इंतजाम खुद नहीं करेगा।
ऐसा हुआ तो हम अपनी भूख को कैसे मिटाएंगे? हमारे बच्चे भूख बर्दाश्त नहीं कर पाते। मुझे भी बहुत ज्यादा भूख लगती है, मैं बिना खाए नहीं रह सकती।
मुझे पहले कहने तो दो।
हाँ हाँ बताओ।
अगर किसी को यूं खाना है तो वे सभी राजा के पास ही जाएंगे। राजा छोटू तोता ही सबको आहार देंगे।
राजा हमें आहार देंगे, पर भला उन्हें कैसे पता चलेगा कि हमें कितना आहार चाहिए होगा? और नहीं तो क्या, महल में रहने वाले हमारी तकलीफ को क्या समझेंगे?
हम सबको राजा जी के पास जाकर बताना होगा कि हमारे परिवार में कितने पक्षी रहते हैं। सभी को काफी हो इतना आहार हमें दे देंगे।
ओह अच्छा, तो चलो ठीक है, चलो हम सब राजा जी के पास चलते हैं। फिर सभी पक्षी मिलकर राजा जी के दरबार में गए।
अरे वाह, सभी समय पर आ गए।
मैंने ही इन सबसे इस समय तक हाजिर होने के लिए कहा था महाराज।
तुमने बहुत अच्छा किया, मैं तुम्हारे इस काम से खुश हूँ।
आपका धन्यवाद महाराज।
वैसे महाराज, इन्होंने बताया कि हमारे लिए आहार का इंतजाम आप ही करोगे, क्या यह सच है?
आज के बाद मैं ही तुम्हारे आहार का इंतजाम करूँगा।
पर क्यों महाराज, हम खुद अपने आहार का इंतजाम कर सकते हैं और हमें कितना आहार लगता है ये हम ही जानते हैं।
पड़ोसी राज्य के सभी पक्षी ने हमारे जंगल से दुश्मनी मोल ली है। आप सभी अगर आहार की तलाश में जंगल के अंतिम छोर तक चले जाओगे, ये तुम्हारी जान के लिए खतरा होगा। तुम सबके आहार का इंतजाम मैं ही करूँगा।
अच्छा ठीक है महाराज।
तो आप सभी एक एक कर अपने परिवार के सदस्यों का नाम दर्ज करा दे तो हम उनकी संख्या के अनुसार उन्हें आहार पहुंचा देंगे।
सभी पक्षी ने महाराज को उनके परिवार के सदस्यों की सूची दी। महाराज, मेरे घर पर चार सदस्य रहते हैं। हाल ही में हुए एक दुर्घटना में मेरे पति लूसी ने अपने पंख खो दिए। उस दिन से मैंने ही अपने घर की जिम्मेदारी उठाई है और मेरे दो बच्चे हैं। हम चारों को काफी हो जाए इतना आहार देना होगा।
जितना आहार तुम्हारे घर के लिए लगे उतना आहार पहुंचा देंगे।
महाराज, मेरी जूही चील नाम की एक पत्नी है, पर हमारी कोई संतान नहीं, तो सिर्फ हम दोनों को काफी हो इतना ही आहार दे दीजिए।
चीचू, अब तुम अपने परिवार के बारे में बताओ।
वो वो मैं।
क्या बात है, परिवार के बारे में पूछने पर ऐसे हिचकिचा क्यों रहे हो?
इसमें बताने वाली क्या बात है महाराज, चीचू अकेली रहती है, उसका कोई नहीं।
ठीक है, कल भंडार कक्ष से आहार निकालकर सभी के घर पहुंचाया जाएगा। सभी आकर अपने हिस्से का आहार लेकर चले जाना।
यूँ महाराज ने राज्य में रहने वाली सभी पक्षी परिवारों की सूची बनाई, जिससे अगले ही दिन सभी पक्षी महाराज के पास आहार लेने पहुँचे।
जैसे ही आपका नाम पुकारा जाए, आप आगे आकर अनाज ले जाना।
फिर सभी पक्षी एक कतार में खड़े हो गए। मेरा नाम tuni है और मेरे परिवार में चार पक्षी रहते हैं।
हर बार बताने की जरूरत नहीं है, मेरे पास तुम्हारे घर वालों की सूची है। बस तुम अपना नाम बताओ तो मैं तुम्हारे परिवार के लिए आहार दे दूंगा। ये लो tuni, तुम्हारे परिवार के लिए अनाज। और तुमने बताया कि तुम्हारे पति की सेहत ठीक नहीं है।
जी हाँ, वो बस हमेशा शय्याग्रस्त होकर पड़े रहते हैं, वो कहीं जा नहीं पाते।
इसीलिए मैंने कुछ दवाइयाँ भी मंगवाई है, ये तुम अपने पति को दे देना, वो जल्दी ठीक हो जाएगा।
महाराज, आप किसी देवता से कम नहीं हो। मैंने बातों बातों में अपने पति के बारे में बताया, पर आपने उसे ध्यान में रखा और उनके लिए दवाइयाँ भी मंगवाई।
हाँ तो हमारे महाराज को क्या समझ रखा है, एक बार बता दो, उन्हें याद रह जाता है।
धन्यवाद आपका।
चीचू, तुम आ गए, तुम्हें आने में देर क्यों हो गई?
माफ कर दीजिए महाराज।
ये लो, सिर्फ तुम्हारे एक के लिए आहार।
दरअसल महाराज, मेरे लिए इतना आहार काफी नहीं होगा। मुझ में थोड़ी ताकत कम है, मुझे और थोड़ी अनाज की जरूरत है।
ठीक है, ले लो।
जितना उन्हें काफी हो जाए उतना आहार दिया। अगले दिन भी सभी पक्षी महल पहुँचे और आहार के लिए कतार में खड़े हो गए।
क्या सबको आहार मिल गया?
मुझे अब तक आहार नहीं मिला है।
ये लो चीचू, सिर्फ तुम्हारे एक के लिए आहार।
मेरे लिए इतना काफी नहीं होगा, मुझे और चाहिए।
कल भी तुमने ज्यादा आहार लिया था, आज भी मैं तुम्हें ज्यादा नहीं दे पाऊंगा। वैसे भी तुम्हें इतने ज्यादा आहार की क्या जरूरत है?
आप भला कैसे राजा हो जो प्रजा की जरूरतों को पूरा नहीं कर पाते, जितनी उनकी जरूरत है उतना दे नहीं पाते।
क्या कहा? तुम मेरी ही निंदा करने चली हो? तुम्हें इस जंगल से निष्कासित करवा दूंगा।
जो हुआ अच्छा हुआ, मुझे ऐसे राज्य में रहना ही नहीं जिसका राजा इतना डरपोक हो। मैं दूसरे राज्य में जाकर ही बस जाऊंगी। ऐसा सोचकर चीचू कवि दुश्मन राज्य में चली गई।
तुम कौन हो? तुम्हें हमारे राज्य में पहले कभी नहीं देखा।
हमारे महाराज छोटू तोता ने मुझे हमारे गांव से निकाल दिया, तभी तो मैं आश्रय की तलाश में इस जंगल में आई हूँ।
मैं तुम्हें इस राज्य में रहने की जगह देता हूँ और खाने पीने की भी व्यवस्था करता हूँ, पर उसके बदले में चिड़िया के बच्चों को ला कर देना होगा।
हाँ, मैं जरूर ला कर दूंगी। चीचू कवि वापस अपने गांव गई, चिड़िया के बच्चों को मही के हाथ सौंप दिया। महाराज मही चील ने चिड़िया के बच्चों को खा लिया और बदले में चीचू को बहुत सारा आहार दिया।
बहुत समय पहले एक पक्षी राज हुआ करता था। उस छोटू तोता की छुटकी नाम की एक बेटी तोती थी। छोटू तोता के लिए उसकी बेटी छुटकी तोती बहुत प्रिय थी।
बेटा छुटकी, क्या बात है, इतनी उदास क्यों लग रही हो?
पिताजी, मुझे भूख लगी है।
मैं अभी सैनिकों को भेजकर तुम्हारे आहार का बंदोबस्त कराता हूँ।
फिर महाराज छोटू तोता ने स्वादिष्ट पंच पकवान बनवाए।
छुटकी, मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे मनपसंद तरह तरह के व्यंजन बनवाए।
आज तो खाने का बहुत मजा आने वाला है। छुटकी तोती ने खुश होकर सारा कुछ खाया, पर कुछ ही देर बाद उसने फिर से सताना शुरू किया और सारा घर सर पे उठा लिया।
अरे बेटा, अब क्या हुआ? तुम फिर क्यों रो रही हो?
पिताजी, मुझे फिर से भूख लगी है।
क्या कहा? सच?
अगर मुझे जल्दी से खाना नहीं मिला तो मैं पागल हो जाऊंगी। ये कहकर वो जोर जोर से चिल्लाने लगी। तब महाराज छोटू तोता ने चिड़िया को बुलाकर जंगल में डुगडुगी लगाने के लिए कहा। जंगल में रहने वाली सभी पक्षी ध्यान से सुने। महाराज छोटू तोता का ये आदेश है कि इस जंगल में रहने वाली किसी भी पक्षी के घर में जो भी व्यंजन बनेगा वो उन्हें हर रोज राजकुमारी छुटकी तोती को देना होगा। जंगल में रहने वाली सभी पक्षी जैसे तैसे उनके आहार में से थोड़ा सा राजकुमारी के लिए ले जाने लगे, पर उसी जंगल में रहने वाली चीचू कवि आहार लेकर नहीं गई। चीचू, क्या तुमने घोषणा नहीं सुनी? घोषणा? नहीं तो कैसी घोषणा? हम सबको थोड़ा सा आहार हर रोज राजकुमारी को देना है। क्या कहा? सच? पर तुमने दिया ही नहीं, इसलिए मैं खास कर तुमसे मिलकर बताने आई हूँ। हाँ, पर ये कैसे हो सकता है? मेरी एक छोटी सी बेटी है, मैं भला कहाँ से आहार लाकर दूंगी? मेरी परिस्थिति तो तुम अच्छे से जानती हो ना। मैं बड़ी मुश्किल से अपनी इकलौती बेटी के लिए आहार इकट्ठा कर पाती हूँ। हाँ चीचू, तुम सही कह रही हो, पर ये महाराज की आज्ञा है ना। एक राजा का ये कर्तव्य है कि उसके राज्य में प्रजा सुखी रहे। ठीक है, तो मैं यही बात महाराज से कहकर उनसे इसका कोई हल मांगती हूँ। इस तरह चिड़िया ने चीचू कवि के सामने मीठी मीठी बातें की और वहाँ से चली गई। इस चीचू कवि में तो बहुत हिम्मत है, मुझे कुछ ऐसा करना होगा जिससे इस चीचू कवि को दंड मिले। ऐसा कुछ सोचकर चिड़िया महाराज के पास गई।
क्या बात है चिड़िया, कैसे आना हुआ?
महाराज, मैं आपसे कुछ कहने आई हूँ।
अच्छा, क्या बात है बताओ। प्रजा मेरे बारे में क्या कहती है?
महाराज, प्रजा तो आपसे बेहद खुश है और आपकी की गई घोषणा का बिना चूके पूरी तरह से पालन कर रहे हैं, पर एक चीचू कवि ही है जो कहती है कि आपकी की गई घोषणा गलत है और आप एक बुरे राजा हो।
क्या कहा? सच? अभी के अभी उस कवि को मेरे सामने हाजिर करो।
जी महाराज। चिड़िया तुरंत वहाँ से निकली और सीधे चीचू कवि के घर पहुँची। क्या हुआ tuni Chidiya, तुम फिर से क्यों आई? बात क्या है? दरअसल मैंने तुम्हारी मनोवेदना को महाराज के सामने रखा। महाराज ने तुम्हारी बात को गलत समझ लिया। मैंने उन्हें बहुत समझाने की कोशिश की, पर उन्होंने तो ठान लिया है कि तुम्हें दंडित करके ही रहेंगे। चिड़िया ने चीचू के सामने ऐसे जताया जैसे वो उसकी शुभ चिंतक हो। इस महाराज का बर्ताव तो किसी राक्षस से कम नहीं लग रहा है। हाँ चीचू, तुम सही कह रही हो, पर अगर महाराज ने तुम्हें सलाखों के पीछे बंद कर दिया तो तुम अपनी बेटी से कभी नहीं मिल पाओगी। नहीं, मैं अपनी बेटी के बिना नहीं रह पाऊँगी। तुम्हें हर रोज राजकुमारी छुटकी तोती को आहार देना ही होगा। वो तो हरगिज नहीं हो पाएगा। अपनी मेहनत की हमें खुद खानी चाहिए, किसी और की मेहनत का खाने में उन्हें शर्म आनी चाहिए। मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ ही हूँ चीचू, अगर मैं कुछ कहूँ तो क्या तुम वो करोगी? हाँ हाँ करूँगी। इस सारी मुसीबत की फसाद वो छुटकी तोती ही है। सही कहा। तुम जाकर उस छुटकी तोती को मार डालो, तब हमें ऐसी कोई परेशानी नहीं होगी। चिड़िया, तुम सही कह रही हो। चीचू कवि हाथ में छुरी लिए वहाँ से चली गई। हाँ हाँ जाओ, तुम्हें इसका अच्छा इनाम मिलेगा। ये सोचकर मन ही मन हंस रही थी चिड़िया। दूसरी ओर चीचू कवि वहाँ पहुंचकर छुटकी तोती को छुरी से मारने चली। सैनिकों ने उसे ऐसा करने से रोक लिया।
कौन हो तुम जो मेरी छुटकी तोती को ही मारने चली थी?
महाराज छोटू तोता ने चीचू कवि को बंदी बनाया।
इस चीचू कवि को फांसी पर लटका दो।
चीचू कवि को फांसी पर लटकाया गया। इस तरह चीचू ने अपनी जान गंवाई।